हाय, तो आज मैं इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ VERRIER ELWIN के बारे में। बहुत सारे वीडियोस आएँगे VERRIER ELWIN के, लाइक नेहरू के साथ रिलेशनशिप, उनका ट्राइबल वर्क, उनका नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर वर्क, उनका आफ्टर लाइफ के बारे में। बट ये जो वीडियो है ये बस उनका इंट्रोडक्शन है। आपको अगर उनका बाकी वीडियोस जानना है तो आप प्लीज़, मैं बाद बाद ही सब अपलोड करूँगी। तो VERRIER ELWIN जो है, आप उनका फ़ोटो यहाँ पे देख सकते हो। VERRIER ELWIN को हम लोग the defender of Indian tribal बोल के भी हम लोग बहुत कोई जानते हैं। ये जो व्यक्ति है, इनका जन्म हुआ था, लाइक उनका बर्थ हुआ था 1902 में इंग्लैंड में। इन्होंने अपना जो मतलब पढ़ाई किया है वो ऑक्सफोर्ड से किया है। ये बहुत एडुकेटेड थे। एंड फिर उन्होंने सोचा कि वो क्रिश्चियन मिशनरीज के साथ 1927 में इंडिया को आए गए। आ, वो इंडिया को आए थे लाइक मतलब क्रिश्चियन मिशनरी को, जो कि पुराने ज़माने में क्या होता था, जो कि विलेज पीपल्स थे, जो कि लो क्लास होते थे या फिर जिन पे बहुत जुल्म होता था कास्ट बेसिस पे, उनको क्रिश्चियनिटी में ट्रांसफ़र करने के लिए। तो उस बेसिस पे ये आए थे इंडियन, इंडिया में। इनका जो इंटरेस्ट था वो बहुत ज़्यादा लाइक गरीबों के बारे में था, लाइक पुअर पीपल के बारे में स्टडी करना या फिर उनके बेटर लिविंग कंडीशन के बारे में स्टडी करना। तो ये यहाँ पे आके गांधी जी के साथ बहुत अच्छे संपर्क में आ गए। इन्होंने गांधी जी को ज्वाइन कर दिया था। गांधी जी के साथ इन्होंने बहुत सारा नेशनल मूवमेंट किया है एंड नेशनलिज्म के पार्ट भी थे। गांधी इनको अपना आ, मतलब बेटा मानते थे एल्विन को। आ, बहुत अच्छा इन्होंने गांधी जी के साथ वर्क किया है गरीब पीपल के बेस, मतलब गरीब पीपल के लिए या फिर लोगों के बेटरमेंट के लिए। ये बहुत जगह घूमे हैं like for the betterment of tribal people Gandhi के साथ। एंड बट बीच में क्या हुआ था ना, गांधी के साथ इनका कुछ संपर्क ख़राब हो गया था, रिलेशन ख़राब हो गया था गांधी के साथ। बिकॉज मुझे जितना मैंने पढ़ा है, because of the use of khadi, मुझे नहीं पता कि क्यों किस लिए रिलेशन ख़राब हुआ था, बट अगर आप थोड़ा सा भी लिखना चाहते हो extra then you can write khadi के यूज़ की वजह से उन लोगों का रिलेशनशिप ख़राब हुआ था। देन उसके बाद आ, फिर भी ये गांधी को बहुत ज़्यादा मानते थे एंड गांधी का इनका रिलेशन बहुत बहुत ज़्यादा था, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो फिर उनका इनका मुलाकात हुआ था सरदार वल्लभ भाई पटेल, आपको पता ही है वो इंडिया के लाइक बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इनका वर्क्स देखा था, लाइक इनका जो व्यूज़ देखा था, लाइक इतना चाहत है इन, इनका पैशन देखा था गरीबी के लिए वर्क करने के लिए, पुअर पीपल के लिए वर्क करने में। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इनको सलाह दिया था कि आप जाके ट्राइबल कम्युनिटी के पीपल के वेलफेयर के लिए काम कीजिए।
तो जो एल्विन है ना, इनका कोई ट्रेनिंग नहीं है, मतलब बेसिक तो नो ट्रेनिंग कुछ भी इनका नहीं है। ट्राइबल, देखिए अगर आप किसी चीज़ के बारे में लाइक ट्राइबल पीपल या फिर कोई भी पीपल उनके बारे में रिसर्च करना चाहते हो ना, थोड़ा आपको, थोड़ा आपको ट्रेनिंग चाहिए होता है, फिर कुछ तो आपको नॉलेज होना चाहिए। VERRIER ELWIN के पास कोई नॉलेज नहीं था, फिर भी इन्होंने जाके ट्राइबल लोगों के बारे में पढ़ाई किया है। देखिए मैं एक लाइन बता रही हूँ कि आप प्लीज़ एग्ज़ाम में मेंशन कीजिएगा। इंडिया में तो बहुत लीडर्स हैं, मतलब जो कि मुस्लिम अनटचेबल्स के बारे में पढ़ते हैं या फिर बहुत सारे अलग-अलग कास्ट के बारे में पढ़ते हैं, बट बहुत कम ऐसे लीडर्स हैं जो कि ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में पढ़ते हैं। और पहले के ज़माने में तो लिटरली कोई भी ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में नहीं पढ़ता है। अगर आप देखोगे तो eight percent of the Indian population जो है ना वो ट्राइबल कम्युनिटी है। फिर भी ट्राइबल कम्युनिटी के बेसिस पे अगर आप देखो तो स्टडीज़ बहुत ज़्यादा कम है। तो VERRIER ELWIN जो था उन्होंने ये ट्रेंड स्टार्ट किया था like to study about the tribal people and the welfare of the tribal people. उन्होंने पहले सेंट्रल इंडिया में ट्राइबल पीपल के बारे में पढ़ाई किया था, फिर देन नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में किया था। उन्होंने जो है बहुत सारा लाइक फोर्टीन मोनोग्राफ्स लिखा है, दो नोवेल्स लिखा है, टू एंथ्रोलॉजिकल स्टडीज़ किया है and twenty six anthropological works किया है ऑन ट्राइबल। उनके कुछ फेमस फेमस वर्क का मैं नाम ले रही हूँ, अगर आप इसको नोट प्लीज़ कीजिएगा। Leaves and jungle nineteen thirty six, the Baiga nineteen thirty nine and Maria and mother sorry Maria murder and suicide nineteen forty three, the north east frontier of India, ये उनका बहुत फेमस वर्क है। It is on nineteen fifty eight and the tribal world of VERRIER ELWIN. उनके जो वर्क्स थे वो मतलब घूमते थे ट्राइबल पीपल के वेलफेयर के बारे में या फिर कैसे हम लोग ट्राइबल पीपल को अपलिफ्ट कर सकते हैं एंड उनके बेटरमेंट लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के लिए हम लोग काम कर सकते हैं। उनको बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया है बिकॉज उनके जो व्यूज़ थे ना वो एसिमिलेशन के व्यूज़ था, मतलब वो चाहते थे कि जो ट्राइबल कम्युनिटी है उनको हिंदी हिंदू सोसाइटी में मर्ज ना किया जाए। इस इसको हम लोग बोलते हैं एसिमिलेशन। अगर आप लोग चाहते हो ना मेरा ये जो मैं नोट्स दे रही हूँ इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैंने बहुत अलग-अलग किस्म से लिखा है। तो आ, उन्होंने अपना मरते दम तक उन्होंने अपने ट्राइबल कम्युनिटी के लिए काम किया है। यहाँ तक इतना कि जिस दिन वो उनका डेथ हुआ है उसके पहले दिन भी वो कोर्ट में जाके ट्राइबल कम्युनिटी के लिए लड़े हैं। He was so serious about tribal people and their welfare. ये तो मेरा बस इंट्रोडक्शन था, मैं डिटेल्स में VERRIER ELWIN के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। तो अगर आप एल्विन के बारे में लिखना चाहते हो ना, इंट्रोडक्शन में आपको थोड़ा ये लिखना ही पड़ेगा। आ, उनका जो व्यूज़ था आ, वो ट्राइबल पीपल को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। वो मानते थे ट्राइबल पीपल वेयर।
मतलब सेम और इवन बेटर इवन और इक्वल टू हिंदू सोसाइटी उनको बहुत criticism like from minister from outside बहुत जगह से सहना पड़ा बट उनका हम लोग डिनाई नहीं कर सकते। एक फॉरेनर बाहर से आके एक आदमी जो कि इंडिया के ट्राइब के बारे में इतना अच्छा स्टडीज़ किया है, उनका कोई बेसिक ट्रेनिंग नहीं है, फिर भी ट्राइबल कम्युनिटी में इतना अच्छे से मर्ज हुए हैं वो। यहाँ तक कि उन्होंने शादी भी ट्राइबल वुमेन से भी किया था। उन, उनका जो फ़र्स्ट मतलब शादी था वो एक ट्राइबल वुमेन से था, जिनका किसी बीमारी के कारण डेथ हो गया था। फिर भी उन्होंने दूसरा जो शादी किया था वो भी ट्राइबल वुमेन को ही किया था। सोचिए कितना वो <laughs> सीरियस हो गया ट्राइबल पीपल को लेके। एंड उन्होंने जो है उनको फ़र्स्ट इंडियन सिटीजनशिप मिला था, क्योंकि वो इंग्लैंड के थे ना, वो मतलब इंडिपेंडेंट के इंडिपेंडेंस के बाद उनको फ़र्स्ट सिटीज़न ऑफ़ इंडिया मिला था। एंड uh, मैं बाकी आने वाले वीडियोस में ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में और उनके वर्क्स के बारे में भी बहुत कुछ बना बताने वाली हूँ। ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन है, अगर आप बात के वीडियोस को देखोगे उसमें भी आपको बहुत सारा इंट्रोडक्शन मिल जाएगा। Thanks for watching.